बात करें यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वायदा देख रहे हैं चौंसठ सौ सैंतीस पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है और इस वक्त सोयाबीन के दिसंबर वायदे में लगभग एक फीसदी की गिरावट बनती नज़र आ रही है। हम देख रहे हैं कि पैंसठ सौ के अड़सठ सौ का लेवल दिखा, फिर बासठ सौ का दिखा, फिर पैंसठ सौ के रेंज में स्टक हो गई और अब देख रहे हैं कि धीरे धीरे यहाँ से चौंसठ सौ के लेवल्स देखने को मिल गए। आपको बता दें कि आज सोयाबीन की कीमतों में हमने नरमी आते हुए देखी है। दरअसल राजस्थान सरकार ने जो स्टॉक सीमा लगाई है सोयाबीन के ऊपर, उसकी वजह से जो कीमतें हैं वो एक सीमित दायरे में देखने को मिल रही हैं। दूसरा, जो सोयाबीन किसान है अब जो वो लगभग तीन महीने से ऊपर हो चुके हैं जो स्टॉक करके चल रहे हैं, आ, उनकी स्टॉक करने की वजह से हमने सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी आते हुए देखी थी। किसान को कुछ भाव सुधर कर भी मिले, लेकिन लागत अभी भी नहीं निकल पाई है। लेकिन किसानों की भी जो स्टॉक करने की भी एक लिमिट है, एक क्षमता होती है, क्योंकि उनके पास उनको आगे की खेती भी करनी है, उसके लिए पैसे भी चाहिए होते हैं, घर भी चलाना होता है, कर्जा पानी भी देखना होता है, लेबर कॉस्ट देखनी पड़ती है, आगे का फ्यूचर डिसाइड करना होता है, तो सारा कुछ किसान को देख के चलना होता है। इसकी वजह से किसानों ने अब थोड़ा-थोड़ा सोयाबीन मंडियों के अंदर बेचनी शुरू कर दी है। दूसरा, उनको ये भी डर है कि कहीं सरकार सोया खली का आयात ना कर दे। हालांकि सरकार साफ कर चुकी है कि इस समय वो सोया खली का आयात नहीं करेगी। सोयाबीन किसानों के हित में ये फैसला लिया है, लेकिन किसानों में कहीं ना कहीं अभी भी ये डर का माहौल देखने को मिल रहा है, ले जिसकी वजह से हमने मंडियों में अचानक से सोयाबीन की आवकें एकदम से बढ़ती हुई देखी हैं। और दूसरा, प्लांटों ने भी ऊपरी स्तर पर सोयाबीन की खरीद कर ली है और उन्होंने भी अप-, अपना थोड़ा बहुत स्टॉक बना के रख लिया है, जिसकी वजह से मंडियों में आवकें तो बढ़ी हैं, लेकिन ऊपर निचले स्तर होने के बावजूद भी खरीदारी ना होने से, क्योंकि प्लांटों ने थोड़ा बहुत स्टॉक बना लिया है ऊपरी स्तर पर खरीदारी करके, उसके चलते सोयाबीन की कीमतों में आज हम देख रहे हैं कि एक नरमी वाला रुझान देखने को मिल रहा है। और दूसरा और दूसरा वायदा में ऊपरी स्तर से हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से सोयाबीन में अभी एक नरमी वाला रुझान देखने को मिल रहा है। अभी हो सकता है कि सोयाबीन की ये जो गिरावट है थोड़ी और गहरा जाए, लेकिन जो कुछ जानकार है उनके अनुसार उनका ये भी कहना है कि सोयाबीन जनवरी 2022 में 7000 तक का भी लेवल्स दिखा सकती है। तो किसान और वायदा कारोबारी इन फंडामेंटल्स के आधार पर, इन खबरों के आधार पर, इस विश्लेषण के आधार पर अपनी अपनी स्ट्रेटेजी बनाकर चल सकते हैं।